सूत्र हमने कल पढ़ा था तेईसवां ईश्वर प्रणिधानाद्वा। आज हम उसका भाष्य भी पढ़ेंगे। <clears throat> हमने कल सूत्र में देखा था ईश्वर प्रणिधान, अर्थात आगे जाकर के एक सूत्र में ईश्वर प्रणिधान शब्द का अर्थ करेंगे, सर्वकर्मणाम परम गुरु अर्पणम तत्फल संन्यासो वा, अर्थात अपने सारे कर्मों को परम गुरु में अर्पित कर देना, यानी कि बता देना, अपने भीतर ये मान लेना कि हाँ कोई गुरु है मेरे सामने जो मुझे देख रहा है, और ज्यों के त्यों अपने कर्मों को स्वीकार कर लेना, मैंने ये ये कार्य किए हैं। छिपाना नहीं। आप कहेंगे छिपाना तो बनता ही नहीं है क्योंकि भगवान तो सब जगह विद्यमान है, तो भगवान से कैसा छिपाना? भगवान को तो हम अर्पित करें या ना करें, भगवान अपने आप में जानता है सब। भगवान जानता है ये अलग बात है, हम बता रहे हैं ये अलग बात है, अंतर है दोनों में। एक बच्चे ने गलती की, पिता को पता चल गया, अलग बात है। बच्चे ने चोरी की, माता पिता जान गए, अलग बात है। लेकिन बच्चे ने स्वयं आकर के बताया, अलग बात है। <clears throat> पहले से माता पिता को पता है, इसका मतलब है बच्चे ने अपनी ओर से भीतर से ये स्वीकृति ही नहीं की कि मैंने चोरी की है। ठीक है, आपको पता चल गया सो चल गया, दंड दे दो तो दे दो। लेकिन जब एक शिशु बच्चा स्वयं आकर के माता पिता को बताता है हाँ मैंने किया है, तो स्वीकृति अंदर से आती है और उसका परिणाम क्या निकलता है? इसका मतलब बच्चे ने माना कि मैंने गलती की है और वो आगे नहीं करेगा। अगर माता पिता को पता चल गया, इसका मतलब बच्चा आगे फिर कर सकता है। और यदि माता पिता ने अपने आप तो जानकारी मिली मिली, लेकिन बच्चे ने बता दिया उनको, तो इसका मतलब बच्चा ये मानता है कि वो आगे से गलती नहीं करेगा, उसे अपनी चोरी एहसास अनुभव में आई है। दोनों में अंतर है। तो महर्षि वेदव्यास जी इस सूत्र का अर्थ करते हुए कहते हैं, ईश्वर प्रणिधानात भक्ति विशेषात। वो ईश्वर प्रणिधान को एक दूसरे शब्द से समझा रहे हैं, भक्ति विशेष। ईश्वर प्रणिधानात अर्थात भक्ति विशेषात। आप लोगों ने ऋषि दयानंद सरस्वती जी द्वारा किए गए स्तुति प्रार्थना उपासना मंत्रों का अर्थ तो पढ़ा ही होगा, और उन मंत्रों का अर्थ करते हुए ऋषि दयानंद सरस्वती जी लिखते हैं, हम ईश्वर को जो उन्होंने एक अर्थ किया है, कस्मई देवाय हविषा विधेम, हम ईश्वर की स्तुति करें, लेकिन उन्होंने लिखा है भक्ति विशेष करें। ईश्वर की भक्ति विशेष अर्थात और आगे स्पष्ट किया, अर्थात ईश्वर की आज्ञा पालन करने में सदा तत्पर रहें। ये उन्होंने विशेष भक्ति का वहाँ पर अर्थ किया है। यहाँ पर भी भक्ति विशेष का अर्थ कुछ कुछ ऐसा ही है, पूरी तरह से तो नहीं पर कुछ कुछ ऐसा ही है। क्योंकि मैंने कहा कि ईश्वर प्रणिधान का अर्थ होता है ईश्वर को अपने समक्ष उपस्थित मानना कि भगवान मुझे देख रहा है, ये ईश्वर प्रणिधान है। यानी मैं जो कुछ कर रहा हूँ वो भगवान को पता है, या फिर दूसरे शब्दों में कहूँ तो मैं स्वयं ये ईश्वर को बता रहा हूँ, भगवान मेरे से ये हो गया, मैंने ये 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 गलतियाँ, ये ये अच्छे कार्य, या अच्छा और बुरा आप निर्धारित करो, मैंने ये काम आज किए हैं, आपके सामने ही। तो इसका मतलब हम ईश्वर को समक्ष मान रहे हैं, हम ईश्वर की आज्ञा पालन करने का प्रयास कर रहे हैं। हुआ या नहीं हुआ ये ईश्वर तय करेगा, ईश्वर के सामने समर्पित करते हैं हम अपनी बातों को। तो कहा ईश्वर प्रणिधानात अर्थात भक्ति विशेषात, ईश्वर की विशेष भक्ति करने से आवर्तितः ईश्वरः, आवर्तितः ईश्वरः अर्थात जब ईश्वर की भक्ति विशेष करते हैं तो वह ईश्वर आवर्तित हो जाता है। आवर्तित हो जाता है अर्थात मेरे अनुकूल हो जाता है, या मैं यूँ कहूँ कि मैं ईश्वर के अनुकूल बन जाता हूँ। भाई माता पिता, विशेषकर पिता हमारे अनुकूल कब होता है? जब हम उसके अनुकूल हो जाते हैं। पिता तो पहले से ही अनुकूल होने के लिए तैयार बैठा है। अच्छा, कोई समय ऐसा आता है कि जब पिता बच्चे से प्रतिकूल जाए? कभी कोई ऐसा समय नहीं होता कि पिता अपनी संतान के प्रतिकूल चला गया, अपनी संतान के भविष्य के विरुद्ध काम करने लग गया। नहीं, ऐसा कोई समय आता ही नहीं। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि पिता संतानों को कई बार उतने अच्छे से प्रेम नहीं करते। तो दरअसल इसका कारण पिता की ओर से नहीं होता, इसका कारण है कि संतान माता पिता को महत्व नहीं दे रही है।
और जब संतान माता पिता को महत्व देने लगती हैं तो माता पिता एकदम समर्पित कर देते हैं अपना सब कुछ। आते हैं, बुलाते हैं, कहते हैं, बच्चे, मेरा ये व्यापार था, ये व्यवसाय था, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, अब इसको तुम संभालो। संतान कहते हैं, नहीं पिताजी, अभी आप जीवित हैं, अभी आप अपने पास रखिए, सहायता मैं कर दूँगा। नहीं नहीं नहीं, अब तुम संभालो, तुम्हारे नाम मैंने कागज़ कर दिए हैं, ये पेपर साइन कर दिए हैं। अब देखने में लग रहा है कि पिता अनुकूल हो गया है हमारे, अब हुआ है अनुकूल। नहीं, ऐसा नहीं है। पिता तो पहले से ही जन्म जब तुम्हारा हुआ था तब से तैयार बैठा है सब कुछ तुम्हें सौंपने के लिए, लेकिन हमने ही कभी ये अनुभव नहीं करवाया अपने पिता को कि पिता हम आपके अनुकूल हैं, आप हमारे लिए हमारे गुरु के तुल्य हैं, आप हमारे लिए सबसे ऊपर हैं। जब हम ये अनुभव करवा देंगे अपने पिता को तो पिता तो बचपन से ही तैयार बैठा, लो अभी लो प्रॉपर्टी के कागज, जो चाहे ले लो। पिता की जेब से पैसा निकलवाना इतना आसान होता है, क्योंकि वो अकेला ऐसा व्यक्ति है जिसकी जेब से पैसा निकलवाना ही नहीं है, वो निकालने के लिए तैयार बैठा है। बस उसके ना भीतर एक बार वो भावना जगानी है जो हम नहीं जगा पा रहे थे अपने व्यवहार से। हम उनसे अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे थे, उनके आदेश को नहीं मान रहे थे। ऐसा ही ईश्वर है। ईश्वर हमारे लिए सदैव तैयार बैठा है, लेकिन कभी हमने आगे बढ़कर के अपने कर्मों को स्वीकार ही नहीं किया। हाँ मुझसे ये गलती हुई है, हाँ आज मैंने ये कर्म किया है। हम सदैव सोचते हैं बच जाएँगे, हम सदैव सोचते हैं न बताएँ, शायद भगवान नहीं देख रहा होगा। तो ऐसी इच्छाएँ जब तक हमारे मन में रहती है तब तक भगवान को लगता है ये मुझसे ही नहीं बता रहा, मतलब मुझसे अलगाव रख रहा है। जन्म मैंने दिया, देख मैं हमेशा रहा हूँ इसको, और मुझसे इतना अलगाव के स्वीकार तक नहीं कर रहा अपने भीतर, हाँ मेरे से ये हुआ है। तब तक ईश्वर की हाथों के जो मुट्ठियाँ हैं वो खुलती नहीं है। तो कह रहे हैं जब हम ईश्वर की विशेष भक्ति करते हैं, यानी कि ईश्वर प्रणिधान करते हैं, तो उससे होता क्या है कि हमें प्रवेश मिलता है। ईश्वर के <clears throat> जो साम्राज्य है उसमें हमें प्रवेश मिल जाता है, ईश्वर आवर्तित हो जाता है, उसकी कृपा बरसनी शुरू हो जाती है। और ऐसा वो आवर्तित ईश्वर तम अनुगृह्णाति, उस अपने भक्त को, अपने उस साधक को बहुत कुछ देता है, उस पर अनुग्रह करता है, कृपा करता है उस पर।
ऐसा ही जैसे कोई व्यक्ति दरवाजे पर खटखटाए और बहुत श्रद्धा से, प्रेम से, सम्मान के साथ कि जी मेरे पास कुछ नहीं है रात रुक में रुकने के लिए, आपसे निवेदन है कृपया एक रात रुकने के लिए रहने दीजिए। व्यक्ति डरता है, कैसे रुकने दे, गिड़गिड़ाता है, फिर सामने बैठ करके आपकी बड़ी कृपा होगी, आप बड़े दयालु हैं, बस थोड़ा सा आसरा दे दीजिए। और व्यक्ति के अंदर के हृदय की भावनाएँ जाग जाती हैं तुरंत। वो आकर के दरवाजा खोलता है, आओ अंदर आओ। <clears throat> ईश्वर भी ऐसा ही है, उसका साम्राज्य, उसका सुख सब जगह फैला हुआ है, लेकिन कौन उसको पा सकता है? जो भगवान के प्रति समर्पित हो जाता है, वो पा लेता है उसको, तो भगवान भी प्रवेश दे देता है उसमें। तम अनुगृह्णाति, भगवान उस पर अनुग्रह करता है, भगवान उसकी सहायता करता है उस समय। और कैसे सहायता करता है? अभिध्यान मात्रेण, केवल अभिध्यान मात्र से उसकी सहायता करता है। अभिध्यान मात्र से अर्थात ऐसा नहीं कि आकर के कुछ हाथों में पकड़ा देता है, ये लो पैसे ले लो, ये लो खाना ले लो, ऐसा नहीं होता। अभिध्यान मात्र से केवल, यानी कि केवल संकल्प मात्र से उसके भीतर से एक उत्साह जगाता है, उसके भीतर से सुख फूट पड़ता है, आनंद फूट पड़ता है। एक ऐसी स्थिति आती है साधक के सामने जब उसे दुनिया के सुख बेकार लगने लगते हैं, वो पागल लगने लगता है दुनिया वालों को। इसलिए पागल लगने लगता है <clears throat> क्योंकि दुनिया धन, संपत्ति, घर, इन सब के पीछे भाग रही है और वो इनको छोड़ने के लिए भाग रहा है, इनसे बच करके भाग रहा है। तो अंतर तो है दोनों में, एक धन के लिए भाग रहा है, एक धन से भाग रहा है, एक अपने परिवार के लिए दौड़ लगा रहा है, सुबह से शाम तक कंपनियों में नौकरी कर रहा है, काम कर रहा है। दूसरा अपने परिवार से भाग रहा है, उसे लग रहा है पूरी दुनिया तो परिवार है, तो उसको लगता है कि मैं सही रास्ते पर हूँ और दुनिया को लगता है ये पागल हो गया है, क्योंकि दुनिया के आंकड़ों पर वो फिट नहीं बैठता। दुनिया को समझ में आता है कि अपने बच्चे के लिए, अपने बच्चे से प्रेम करना, उसके लिए लुट पिट जाना। साधक इससे विपरीत काम करता है, वो पूरी दुनिया को परिवार मान के बैठता है, उसे लगता है पागल हो गया है ये, अपने बच्चे को छोड़कर पूरे संसार की बात करने लगा है, ऐसे कौन करता है भला। लोगों को लगता है घर बनाया जाए, अब पैसा इकट्ठा करके, और उसके पास जितनी संपत्ति है वो सहायता में लगा देता है, इसकी सहायता कर दी, उसकी सहायता कर दी, जो पढ़ नहीं पा रहा उसको पढ़ा दिया, लोगों को लगता है पागल हो गया है। तो जो दुनिया के पैरामीटर पर ठीक नहीं बैठता उसे दुनिया पागल ही कहती है। तो उसका व्यवहार थोड़ा बदल जाता है, <clears throat> अंदर से सुख अनुभव करता है फिर वो।
बाहर का सुख उसे इतना प्रिय नहीं होता, क्योंकि अंदर से एक स्रोत फूट गया है सुख का, आनंद का। और वो जो स्रोत फूटा है उसी को यहाँ पर लिखा है अभिध्यान मात्रेन अनुगृह्णाति। परमात्मा भी संकल्प मात्र से योगी साधक की सहायता करता है, उस पर अनुग्रह करता है। और तद अभिध्यान मात्राद अपि योगिनः आसन्नतमः समाधि लाभ समाधि फलम च भवति। उस अभिध्यान मात्र से, उस भीतर की सहायता मात्र से, संकल्प मात्र से योगिनः, योगी को आसन्नतमः, बहुत जल्दी, बहुत ही जल्दी, तमह शब्द लगा है यहाँ, आसन्न माने निकट और तमह माने बहुत अधिक, बहुत अधिक निकट, बहुत अधिक जल्दी समाधि लाभ, समाधि फलम च भवति, समाधि की प्राप्ति और उससे मिलने वाला फल दोनों उसे बहुत जल्दी प्राप्त होते हैं। अब इसके लिए हम एक घटना याद करें ऋषि दयानंद सरस्वती जी की। ऋषि दयानंद सरस्वती जी जिन, जिस दिनों बरेली में उनके प्रवचन चल रहे थे, तो वहाँ पर स्वामी श्रद्धानंद मुंशी राम जी के पिता नानक चंद जी, जो कि वहाँ सुरक्षा की व्यवस्था देख रहे थे, पुलिस विभाग में थे, तो वो अपने बेटे मुंशी राम को ले गए, जो कि नास्तिक था, शराब आदि पिया करता था, कि शायद स्वामी जी के प्रवचन सुनेगा तो ठीक हो जाएगा। स्वामी जी के प्रवचन के बाद मुंशी राम ने बहुत प्रश्नोत्तर किए, मैं ईश्वर को नहीं मानता हूँ, भगवान कैसे हो सकता है, और आप तो संस्कृत के पंडित हैं, आपको क्या आता है। लेकिन ऋषि दयानंद सरस्वती जी ने उसे पूरी तरह से उसके उत्तर दिए, संतुष्ट किया उसे। संतुष्ट होने के बाद में आप भी आपको याद होगा, स्वामी श्रद्धानंद ने मुंशी राम ने एक बात कही थी, स्वामी जी आपने उत्तर तो दे दिया, चुप भी मुझे कर दिया, लेकिन मुझे ईश्वर पर अभी भी भरोसा नहीं है। और वहाँ पर आप ऋषि दयानंद सरस्वती जी का वाक्य याद कीजिए। स्वामी जी ने कहा, मैंने ये प्रतिज्ञा नहीं की थी कि मैं भगवान पर भरोसा करवा दूँगा, नहीं की थी मैंने ये प्रतिज्ञा। मेरी प्रतिज्ञा केवल इतनी थी कि तुम जो प्रश्न पूछोगे मैं उसका उत्तर अवश्य दूँगा, जो मुझे आता होगा। लेकिन ईश्वर पर विश्वास तुम करने लगोगे, ये तो मैंने कभी घोषणा ही नहीं की थी। ईश्वर पर विश्वास और श्रद्धा तो तुम्हें तब होगी जब ईश्वर स्वयं तुम्हें चुनेगा। ये वाक्य बड़े ऐतिहासिक वाक्य ऋषि दयानंद सरस्वती जी के। जब ईश्वर स्वयं तुझे, तुम्हें चुन लेगा, पात्र मान लेगा, तब तुम ईश्वर पर अपने आप श्रद्धा करने लगोगे, भरोसा करने लगोगे। यानी कि कौन व्यक्ति ईश्वर पर भरोसा करता है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि भगवान ने उसे चुना या नहीं चुना। अब हम सब सोच रहे होंगे कि हमें तो ईश्वर पर श्रद्धा है, हम तो ईश्वर पर भरोसा करते हैं, इसका मतलब ईश्वर ने हमें चुन रखा है। नहीं।
अभी हमें ईश्वर पर भरोसा नहीं है। अब आप कहेंगे कि हम तो योग दर्शन पढ़ रहे हैं, भगवान पर भरोसा करके ही तो योग दर्शन पढ़ रहे हैं, तो भरोसा तो है नहीं। स्वामी दयानंद सरस्वती जी और दूसरी ओर बैठे हुए महात्मा मुंशीराम दोनों ही उस भरोसे की बात नहीं कर रहे हैं जो भरोसा हमें इस समय भगवान पर है। अभी हमने केवल बचपन से सुन रखा है या प्रवचनों में सुन रखा है कि भगवान होता है, और ये होता है मात्र से बस हम मान रहे हैं कि भगवान है, हमें भरोसा है। लेकिन वो भरोसा जो भीतर से आता है, जैसे जंगल गए हमने और वहाँ पर हमने भेड़िया देखा, देखा तो डर करके भाग आए अपने घर और बताते फिर रहे हैं पागलों की तरह सबको, भेड़िया है जंगल में। लोग कह रहे हैं पागल हो गए, हमने तो आज तक नहीं देखा, कुत्ता देख लिया होगा। वो कह रहे हैं नहीं भेड़िया देखा है। वो कहेंगे भाई इस जंगल में आज तक भेड़िया किसी ने नहीं देखा, तुमने कहाँ से देख लिया? वो फिर भी बताता रहे, दूसरों को बता रहा है, पागलों की तरह दौड़ दौड़ कर बता रहा है। कोई कितना ही क्यों ना कह ले कुत्ता होगा, वो नहीं मानता, अडिग है अपनी बात पर, भेड़िया ही था। लोग कह रहे हैं पागल हो गया है, हो गया पर था भेड़िया ही। अब ये जो भरोसा है, ये भरोसा केवल सुनी सुनाई बातों का नहीं है, ये भरोसा स्वयं के किए हुए अनुभव का भरोसा है। है कोई उसके भरोसे को डिगा नहीं सकता, क्योंकि उसने अपनी आँखों से देखा भेड़िया था, उसने अपनी आँखों से देखा हाथी था, उसने अपनी आँखों से देखा था। इसलिए आँखों देखी चीज को कैसे मना कर सकते हैं। अब हमारा जो अभी भरोसा है, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ अगर किसी को ईश्वर का अनुभव हुआ होगा तो वो ईश्वर के साक्षात करने वाले व्यक्ति, मैं उनके विषय में नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं स्वयं को अभी जोड़ करके बात कर रहा हूँ। भगवान को सीधे अनुभव करना समाधि में जाकर के, जिसको हम साक्षात्कार बोलते हैं, वो तो अभी तक नहीं हुआ। इसलिए मेरा अपना ईश्वर का मानना वो अभी बुद्धि तक सीमित है। मैं बुद्धि और तर्कों के आधार पर, संसार में चल रही व्यवस्थाओं के आधार पर यह मानता हूँ कि हाँ ईश्वर है, लेकिन मैंने ईश्वर का साक्षात किया है, ऐसा वाला ईश्वर है अभी तक नहीं आया, ये अनुभूति अभी तक नहीं आई। इस अनुभूति की ही प्रतीक्षा है कि हाँ ईश्वर है, भीतर से जानता हूँ मैं है, क्योंकि मैंने उसे साक्षात किया, देखा है, उसे महसूस किया है उसे अपने भीतर।
इसलिए जब स्वामी श्रद्धानंद यानी कि मुंशी राम कहते हैं ईश्वर पर भरोसा तो अभी तक नहीं हुआ, तो महर्षि दयानंद कहते हैं होगा भी नहीं, क्योंकि ईश्वर जब चुन लेता है किसी को तब किसी व्यक्ति को ईश्वर पर भरोसा होता है। भरोसा माने वो साक्षात्कार वाला भरोसा, केवल कहने सुनने से होने वाला भरोसा नहीं। तो इसलिए उन्होंने कहा जब भगवान चाहेगा, पात्र समझेगा, तुम्हें भरोसा हो जाएगा अपने। इसके लिए एक श्लोक बड़ा प्रसिद्ध है, उपनिषद का श्लोक है, नायमात्मा प्रवचने न लभ्यो न मेधया न बहुना श्रुतेन यम एव एष वृणुते तेन लभ्य तस्य एष आत्मा वृणुते तनुम स्वाम। ये जो आत्मा है यानी कि परमात्मा, प्रवचनेन न लभ्य, प्रवचन से प्राप्त नहीं होता। बहुत प्रवचन सुन लिए और हमें लगेगा भगवान मिल जाएगा, नहीं मिलेगा। न मेधया, किसी को लगता है बहुत बुद्धिमान है, इतना बुद्धिमान है कि बड़ी से बड़ी पुस्तक में लिखी गहरी से गहरी बात को समझ जाता है, क्षणों में सुनते ही समझ जाता है। इतनी बुद्धि से भी भगवान नहीं पाया जा सकता। न बहुना श्रुतेन, कई गुरुओं के पास बैठा, कईयों से अनुभव सुने, भैया कैसा लगता है भगवान, उससे भी भगवान नहीं मिलने वाला। यम एव एष वृणुते तेन लभ्य, मिलता किसे है? यम एव एष वृणुते, जिसको ये भगवान स्वयं स्वीकार कर लेता है, चुन लेता है, ये व्यक्ति है। और जब भगवान किसी को चुन लेता है, तेन लभ्य, उसे ईश्वर प्राप्त हो जाता है। तस्य एष आत्मा वृणुते तनुम स्वाम। लेकिन उससे पहले भगवान हमें चुने, हमें भगवान को चुनना होगा। और तब होगा क्या? एष आत्मा वृणुते तनुम स्वाम, अपने स्वरूप को, अपने पूरे के पूरे शरीर को, शरीर हमारे जैसा नहीं होता ईश्वर का, ईश्वर का शरीर यानी कि ईश्वर के गुण, ईश्वर का स्वरूप, तस्य एष आत्मा वृणुते, उसे भगवान अपने स्वरूप को प्रकट कर देता है। और ये भगवान चुनता कब है? अब आपका प्रश्न होगा, भगवान हमें चुनेगा कब? सरल है। अगर हम चाहते हैं कि कोई कंपनी हमें चुने किसी काम के लिए, तो कैसे चुनती है? अब कल्पना कीजिए, बड़ा सरल सा उत्तर है इसका।
अगर किसी पद पर मैं चाहता हूँ मेरा चयन हो, मेरा चुनाव हो, सरकारी पद हो चाहे प्राइवेट कंपनी का कोई पद हो, पर उस पद पर मेरा चुनाव हो, मैं ये चाहता हूँ। सबसे पहले बात तो यही सोचिए, हमें नौकरी मिलती कब है? हमें किसी कंपनी में, किसी पद के लिए, किसी कार्यालय में प्रवेश मिलता कब है अधिकारी के रूप में? हम चाहते हैं या सामने वाला हमें चुनता है? हमें लगता है हम जहाँ चाहेंगे, जिस पद पर चाहेंगे, विराजमान हो जाएँगे जाकर के। नहीं, हम पद को नहीं चुनते हैं, बल्कि हमें चुना जाता है। मेरे जैसे कम से कम सौ लोगों ने आवेदन दिया होगा, हज़ारों लोगों ने आवेदन दिया होगा, उसमें से दो तीन लोगों का चुनाव हुआ जिसमें मैं भी एक हूँ। मुझे चुना गया है। और अगर मेरी तरफ़ से चुनाव होता, मुझे चुनने का अधिकार होता, तो हज़ार लोग पंक्ति में खड़े थे, हज़ार के हज़ार ने उसे चुना था, हज़ार के हज़ार को मिल जाना चाहिए था, नहीं मिला हज़ार लोगों को, केवल दो लोगों को मिला, उन दो में से एक मैं हूँ। मिला कैसे? मैंने चुना इसलिए नहीं, उसने मुझे चुना इसलिए मिला। प्रश्न है कैसे चुना, क्यों चुना? सरल सा उत्तर है, क्योंकि उस पद तक पहुँचने के लिए जो योग्यता चाहिए थी वो योग्यता मैंने अर्जित की है। मैंने अपने को उस पद के योग्य बनाया है। दस्तावेज़ है मेरे पास, प्रमाण पत्र है मेरे पास, अध्ययन है मेरे पास, मैं इस योग्य हूँ, मैंने परिश्रम किया है, इसके लिए मेहनत की है, बहुत अध्ययन किया है, तब जाकर के मैं इस पद के योग्य बना हूँ। और वो भी मैंने माना कि मैं योग्य हूँ। माना तो मेरे जैसे हज़ार लोगों ने कि हम योग्य हैं, लेकिन सामने वाले ने किसे योग्य माना? जिसके अधिकार में वो पद है उसने किसे योग्य माना? उसने केवल दो लोगों को योग्य माना और दो लोगों को दो पद दे दिए, बाकी नौ सौ अट्ठानवे लोगों को अस्वीकार कर दिया, अयोग्य घोषित कर दिया उसने। अब सोच करके देखिए, इस सामान्य से संसार में अगर किसी के अधिकार में कुछ है तो वो चुनता है कि किसे दिया जाए ये अधिकार। बाकी तो हज़ारों लोग बैठे हैं तैयारी में। अगर इस संसार में ऐसा होता है कि सामने वाला चुनता है कि किसको अधिकार दिया जाए, हाँ, लेकिन वो अधिकार लेने के लिए मुझे योग्य बनना पड़ेगा, मुझे उससे पहले अपने को तैयार करना पड़ेगा और फिर एक एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी, एक आवेदन देना पड़ेगा कि जी आवेदन के नीचे पूरे प्रमाण पत्र लगाने पड़ेंगे, ये ये मैंने अध्ययन किया है, ये ये परीक्षा मैं दे चुका हूँ, साक्षात्कार भी मेरा हो चुका है और वो साक्षात्कार का भी ब्यौरा नीचे दिया गया है। मैं ये निवेदन करता हूँ कि ये पद मुझे दिया जाए क्योंकि मैं इस पद के योग्य हूँ। जब देखा जाता है कि व्यक्ति योग्य है, उसे पद सौंप दिया जाता है। ठीक ऐसे ही ईश्वर के साम्राज्य में होता है।
हम सब लोग आवेदन तो लगा सकते हैं, लेकिन वो आवेदन स्वीकार होगा या अस्वीकार होगा ये ईश्वर पर निर्भर करता है, ये भगवान पर निर्भर करता है। भगवान तय करेगा कि मैं इसके योग्य हूँ या नहीं। मुझे तो हमेशा ही लगता है मैं योग्य हूँ, मुझे तो ये भी लगता है कि मुझे कलेक्टर बना दिया जाए, मैं संभाल लूँगा पूरा जिला, मैं संभाल लूँगा पूरा प्रदेश। हम तो सपने ये भी देखते हैं मैं प्रधानमंत्री बन जाऊँ, राष्ट्रपति बन जाऊँ, बन थोड़ी सकते हैं, योग्यता थोड़ा ही है अभी हमारे। हम तो सोचते रहते हैं हम योग्य, पर हम योग्य नहीं हैं। ठीक ऐसे ही ईश्वर हमें स्वीकार करेगा तो ही हम ईश्वर के दर्शन या ईश्वर को साक्षात्कार कर पाएँगे। और तब जब ईश्वर साक्षात्कार हमें करवाएगा तो समाधि तो चुटकियों का काम बन जाती है। क्यों चुटकियों का काम बन जाती है? एक बार जब आप यात्रा पर चल रहे हैं, मान लीजिए आपको कहीं पहुँचना है और यात्रा छोड़ दीजिए, आप दौड़ लगा रहे हैं, यात्रा से उतना समझ में नहीं आएगा, आप दौड़ लगा रहे हैं और दौड़ लगाते लगाते आधे रास्ते तक पहुँचे, मन किया कि शायद पहुँच नहीं पाऊँगा, क्यों दौड़ रहा हूँ, व्यर्थ दौड़ रहा हूँ, रुक जाता हूँ यहीं। तो व्यक्ति के मन में पचास बार आता है कि रुक जाऊँ, बस थक गया हूँ, आराम कर लूँ, विश्राम कर लूँ, लेट जाऊँ यहाँ पर, पचास बार मन में आता है। लेकिन फिर सोचता है नहीं चलना तो है ही, बताया था कि इतना दौड़ोगे तो मिल जाएगी, मंजिल मिल जाएगी, लक्ष्य मिल जाएगा अगर इतना दौड़ोगे तो। एक घंटे तक लगातार दौड़ना पड़ेगा, दो घंटे तक दौड़ना पड़ेगा। दौड़ते दौड़ते थक गए, मन किया विश्राम करने का, व्यक्ति ने सोचा नहीं शायद थोड़ा सा और होगा, तब भी नहीं आया, तब भी वो लक्ष्य दिखाई नहीं दिया, लेकिन सोचा चलो और दौड़ दौड़ लेते हैं। लेकिन वो दूर पाँच किलोमीटर दूर आदमी थक गया, थक करके निढाल हो गया और गिरने ही वाला है, लेकिन पाँच किलोमीटर दूर लक्ष्य दिया, दिखाई दिया, थोड़ा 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 लगा के आ गया है। अब जो उसके अंदर निराशा आ गई थी, थकान आ गई थी, मन कर रहा था लेट जाऊँ, गिरने को तैयार था, वो सारी दूर हो जाती। अब एक नए उत्साह का संचार होता है, अब एक नई ऊर्जा अंदर से आती है। अच्छा सामने लक्ष्य है, अब गति उसकी बढ़ जाती है पहले से। कैसे बढ़ गई वो गति? क्योंकि लक्ष्य दिखाई दे गया। ऐसे ही समाधि के लिए हम प्रयास कर रहे हैं, लेकिन हल्की सी ईश्वर की झलक मिली, हल्का सा ईश्वर का आनंद मिला, उसका साक्षात हुआ। ईश्वर ने मुझे चुना और अपने दर्शन दिए। दर्शन मतलब अपने को साक्षात करवाया थोड़ा सा, और जैसे ही मुझे भगवान का थोड़ा सा साक्षात्कार हुआ, बस ऐसा लगता है कि कुछ विशेष मिल गया। दुनिया में जो सबसे बड़ा कुछ प्राप्ति के लिए हो सकता था वो मिल गया। और अब जो मुझे दो दिन पहले ही लग रहा था क्यों मैं समाधि के लिए रोज बैठता हूं, क्यों मैं रोज इतना प्रयास कर रहा हूं, कुछ मिल तो रहा नहीं है।
बेवजह अपने परिवार को भी मैंने तनाव में डाल रखा है। वो भी ये सोच रहा है कि माता पिता देखो हम पर तो ध्यान देते नहीं है, पता नहीं किस काम में लगे। तो मैं भी सोच रहा था कि अरे छोड़ो इसको, कोई भगवान भगवान नहीं मिलता, कोई समाधि वमाधि नहीं होती। तब मुझे लगता है जो हल्की सी झलक मिलती है तो फिर व्यक्ति सोचता है अब जो निराशा थी दो दिन पहले वो निराशा गई एक तरफ, अब दुनिया जो सोचती है वो सोचने दे, अब मुझे झलक मिल गई है, अब कौन क्या कह रहा है परिवार का व्यक्ति उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दुनिया क्या कह रही है कोई फर्क नहीं पड़ता, अब भगवान कब मिलेगा पूरी तरह से साक्षात्कार होता है। ये निराशा भी हट गई क्योंकि एक झलक तो मिली ना, झलक मिली मतलब ये पता चल गया भगवान तो होता है। और जब ये झलक मिल गई तब अपने आप साधना की तरफ गति तीव्र हो जाती है। और इसी को कह रहे हैं कि जो समाधि है वो आसन्नतम हो जाती है, निकटतम हो जाती है, जल्दी से जल्दी मिलती है। फिर आसन्नतम समाधि लाभ समाधि फलम च भवति, समाधि की प्राप्ति और उससे मिलने वाला फल, ये दोनों आसन्नतम बहुत जल्दी मिल जाते हैं, निकटतम हो जाते हैं। ये है ईश्वर प्रणिधानाद्वा का फल। तो हम यदि समाधि चाहते हैं तो उसके कई प्रकार हो सकते हैं, उपाय हो सकते हैं, जिनमें से एक उपाय है ईश्वर प्रणिधान। अर्थात प्रतिदिन पूरी दिनचर्या में ये मान करके काम कीजिए कि भगवान है, और सुबह शाम बैठ करके अपने सामने ईश्वर को अनुभव करके दोहरा दीजिए सारे के सारे कार्य, मैंने ये किया है, मुझसे ये हुआ है, अपराधी हूं या नहीं हूं ये आप जानिए, पर हां मैंने ये कार्य आज किए हैं, और साथ में क्या फल मुझे इनका मिलना चाहिए नहीं पता, ये मैं तय नहीं करूंगा, जो आप चाहें फल दीजिए, आप निर्णय बेहतर कर सकते हैं। मुझे दंड मिलेगा या पुरस्कार मिलेगा ये आपके हवाले, ये आपको समर्पित, मैं अपना अधिकार कर्मों से छोड़ता हूं। और जब व्यक्ति इतना हल्का हो जाता है कि सारा का सारा ईश्वर को देकर के आ जाता है, तो फिर ईश्वर उसे चुन लेता है। इससे बढ़िया कौन मिलेगा भाई, जो स्वयं आकर के बता रहा है मैंने ये ये गलतियां की हैं, इससे विश्वसनीय कौन मिलेगा। चलो इसे दर्शन देते हैं, चलो इसे अपने स्वरूप को अनुभव करवाते हैं। और जब ऐसा होता है तो लगता है कि समाधि का पहला पड़ाव पूरा हो गया और आगे गति हमारी अपने आप तीव्र हो जाती है। ये सूत्र का अर्थ हुआ। बाकी आप में से किन्हीं के कोई प्रश्न हो इससे संबंधित तो आप प्रश्न अवश्य कर सकते हैं।